दोस्तों, ये प्लेन एक तूफान से टकराने के बाद टाइम ट्रेवल करके सन 1940 में पहुंच गया है। अचानक दिन से रात हो जाने से पायलट को कुछ समझ नहीं आ रहा था, लेकिन उस प्लेन में बैठे दो इतिहासकारों को अपने पास में उड़ रहे फाइटर प्लेन्स को देखकर समझ में आ गया था कि वो सब टाइम ट्रेवल करके 1940 में पहुंच गए हैं, जहां World War 2 चल रहा है। वो दोनों ये बात पायलट को बताते हैं, लेकिन वो उनकी बात पर विश्वास नहीं करता। तभी एक रेडियो सिग्नल से पायलट का कॉन्टैक्ट 1940 के एक आर्मी ऑफिसर से होता है। पायलट जब उससे आज की डेट पूछता है तो वह बताता है 17 जून सन 1940। ये सुनकर पायलट के होश उड़ जाते हैं। अब वो उस आर्मी ऑफिसर से मदद मांगता है, लेकिन उन्हें अपनी लोकेशन पता नहीं होती क्योंकि उस प्लेन के सभी मीटर्स खराब हो चुके थे। लोकेशन कंफर्म करने के लिए वो प्लेन की सभी लाइट्स ऑन कर देते हैं, लेकिन दुश्मन का जहाज समझकर पास के फाइटर प्लेन्स उन पर हमला कर देते हैं।